हलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ IIT BHU के Architecture Department के Placement की तो मुझे पता है जब ये Department स्टार्ट हुआ था और इसमें बच्चों ने Admission लिया था तो यहाँ का Administration सोच रहा था क्या इन बच्चों को IIT Companies के Placement में Allow करना चाहिए या नहीं करना चाहिए लेकिन बाद में Decision लिया गया Yes, इनके Students को भी यहाँ पर IIT Companies में Placement के लिए Allow करना चाहिए तो क्या इस Department से बच्चों की Placement होती है या नहीं तो सबसे पहले बाद आता हूँ कि इस Department में Near About 21 to 26 Seats हैं जो कि आप जोसा पर जागे चेक कर सकते हैं लेकिन यह Seats कभी पूरी Fill नहीं होती इसमें Near About 18 to 20 Students होते हैं और उसमें से भी कुछ बच्चे बाद में Shift हो जाते हैं तो Near About 15, 16 Students ही रह जाते हैं इस Department में तो अब देखते हैं क्या इन बच्चों की Placement होई है या नहीं होई है तो मेरे पास जो डेटा है मैं उस डेटा के इसाब से बात करूँगा और आपको में बदा दो यह जो डेटा है यह December के मन्त का डेटा है जिसमें Maximum Placement होती है उसके बाद residual Placement चलती रहती है लेकिन December में जो Companies आती है बहुत अच्छे Package के साथ आती है तो देखते हैं क्या Architecture Department से Placement हुई है या नहीं तो सबसे पहले बताओं कि Architecture Department से एक Student की Placement हुई है Media.net Company में Yes तो Media.net Company में Architecture Department के Student की Placement हुई है और Package आपको जानकर काफी हरानी होगी Package जो मिला है इसके Student को That is 21.16 Lags तो Architecture Department के लिए इतना Placement का Package ग्रैप करना It's like a celebration thing for that department तो Media.net के बाद हम देखते हैं और क्योंसी Company में Selection हुई है Next Company is Easy Diner Easy Diner में भी एक Student की Placement हुई है और Easy Diner का जो Package है It is 20 Lags रोपेस तो एक परसन की होई है Media.net में और एक परसन की होई है Easy Diner में Package 21 and 20 Lags रोपेस मिले है Next हम बात करते हैं I-PAC Company ठीक है I-PAC तो इसमें भी एक Student की Placement हुई है इस Student को मैं जानता हूँ काफी अच्छा Student है तो इसका भी जो Package लगा है वो नियर अबाउट 16 Lags रोपेस का Package लगा है तो तीन Student का जो Package लगा है अभी तक बहुत अच्छा Package लगा हुआ है और अगली कमपनी जो है अच्छली ये कमपनी नहीं है ये एक तरह का Coaching Institute है और डाट इस I-ATN PACE Academy I-ATN PACE Academy भी एक Student की Placement हुई है और Package मिला है 15 Lags रोपेस का तो गाइस सिरफ 4 Students की Placement हुई है Architecture Department से बात में स्टायद कुछ Student की Residual Placement चली हूँ लेकिन दिसमबर की मन्त में इनी 4 Students की Placement हुई है और मैं आपको फिर से बता दूँ कि इस Department में इतने Student नहीं होते है Maximum 10 to 15 के बीच में ही होते है तो ये थी मेरी वीडियो Regarding Architecture Department I-ATBHU के Placement पे अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए Comment section में कुछ भी खूल सकते है Thanks for watching this video